केरल में कौन सा धर्म ज़्यादा है? वेब दुनिया के मुताबिक, केरल में 300 वर्ष पहले तक निन्यानवे प्रतिशत हिंदू रहते थे। वर्तमान में केरल की कुल तीन दशमलव पाँच शून्य करोड़ आबादी का चौवन दशमलव सात प्रतिशत भाग ही हिंदू है, जबकि छब्बीस दशमलव छह फ़ीसदी मुस्लिम और अठारह दशमलव चार प्रतिशत ईसाई हैं। Is Hinduism declining in Kerala? Deccan Herald के मुताबिक अध्ययन में संकेत दिया गया है कि 1901 में हिंदू आबादी में अड़सठ दशमलव पाँच प्रतिशत की गिरावट देखी जा रही थी, जो 2011 तक चौवन दशमलव सात प्रतिशत थी और दो हज़ार इक्यावन तक 50 प्रतिशत से नीचे गिर सकती है। Why Muslims are more in Kerala? Wikipedia के मुताबिक यात्रियों ने केरल के अधिकांश बंदरगाहों में मुस्लिम व्यापारियों और प्रवासी व्यापारियों की बस्तियों की काफ़ी बड़ी उपस्थिति दर्ज की है। आप्रवासन, अंतर्विवाह और मिशनरी गतिविधि, रूपांतरण, मसाला व्यापार में आम हित द्वारा सुरक्षित, इस विकास में मदद की।